How to fix WhatsApp custom notification not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है व्हाट्सएप के कस्टम नोटिफिकेशन के प्रॉब्लम को फिक्स कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप, अ, यहाँ पर देख सकते हैं आपके जो व्हाट्सएप है, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसको एक बार ब्रेक कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि हम, अ, व्हाट्सएप पर जाके, ठीक है, किसी किसी का जो यहाँ पर प्रोफाइल होते हैं हम उसमें जाके दोस्तों कस्टम नोटिफिकेशन सेट कर देते हैं, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। तो दोस्तों यहाँ पर हमें जो है कस्टम नोटिफिकेशन सेट करने का ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये सेट करने के बाद भी कभी-कभी जो है काम नहीं करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या-क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको सॉल्यूशन करना है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ सेटिंग्स आपको फॉलो करना होगा जो कि मैं आपको शो करके बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर पे। तो वीडियो को अंत तक देखें, साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे हम इस व्हाट्सएप के जो कस्टम नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम आ रहा है उसको फिक्स कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो है प्ले स्टोर पर जाना है, व्हाट्सएप को सर्च करना है और उसके बाद उसको अपडेट कर देना है, ठीक है। अपडेट करने से दोस्तों इस तरह का नोटिफिकेशन जो प्रॉब्लम्स आते हैं वो फिक्स हो जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं भी यहाँ पर फटक से अपडेट कर लेता हूँ। तो अपडेट कर लीजिएगा। अब भी दोस्तों यहाँ पर अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, आ, मैं आपको बता देता हूँ। सेटिंग पर जाना है, ठीक है। सेटिंग पर, सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको, आ, स्क्रॉल डाउन करना है और ऐप्स के अंदर पे चले जाना है। तो पहले तो मैं एक बार इस ऐप को जो है यहाँ पर बंद कर देता हूँ। आप मिस्टेकनली ओपन हो गया है यहाँ पर, तो ये हो गया क्लोज। तो चलिए दोबारा से सेटिंग के अंदर पे ऐप्स को ओपन कीजिए, उसके बाद मैनेज ऐप को ओपन कर लीजिए। यहाँ आपको ध्यान रखना है, आपको मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिल सकते हैं, ऐप मैनेजमेंट और ऐप मैनेजर, ठीक है। तो ऐसा आपको ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बस नीचे स्क्रॉल डाउन करके व्हाट्सएप को जो है ओपन कर लेना है। तो ये रहा दोस्तों, इसको ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और इसका जो कैश है यहाँ पर इसको क्लियर करना है। आप स्टोरेज पर जाके भी क्लियर कर सकते हैं कैश, या तो फिर आप यहाँ, आ, क्लियर डेटा पर क्लिक करके इसका जो कैश है उसको क्लियर कर सकते हैं। क्लियर डेटा नहीं करना है, क्लियर डेटा करने से दोस्तों आपका पूरा जो यहाँ पर, आ, मैसेज है वो डिलीट हो जाएगा, आपका अकाउंट जो है वो भी, आ, लॉग आउट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों लॉग आउट हो गया तो साइन इन करने का ऑप्शन नहीं है, आपको दोबारा से वेरीफाई वगैरह करना होगा, तो इसीलिए क्लियर डेटा नहीं करना है। और दोस्तों नोटिफिकेशन पर क्लिक करके यह नोटिफिकेशन को ऑफ कर देना है।
ठीक है, जो कि ये मेन नोटिफिकेशन है। उसके बाद ऑन कर दीजिए और यहाँ पर दोस्तों जितने भी नोटिफिकेशन के बटन आपको दिखाई दे रहे हैं सबको बैक टू बैक आप ऑन ऑफ कर दीजिएगा, ठीक है, ऑफ ऑन आपको करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ग्रुप नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी मिल जाएगा, तो यहाँ से भी आप सेट कर सकते हैं। आई मीन दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रुप नोटिफिकेशन सेट नहीं करना है, ठीक है, आपको यहाँ पर सेट करना है किसी भी आ, एक बंदा के आ, एक बंदे के लिए यहाँ पर दोस्तों आपको सेट करना है। तो कैसे आपको करना है, तो उसके लिए आपको बैक करना है और दोस्तों आपको जाना है व्हाट्सएप पर, ठीक है, तो व्हाट्सएप पर आपको जाना है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप कोई भी जो है एक चैट सेलेक्ट कर लीजिएगा, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मान लीजिए आप इस आ, बंदे का जो है रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं और इसका जो यहाँ पर दोस्तों नोटिफिकेशन टोन है आप उसको सेपरेटली चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको यहाँ उसके नेम पर टैप करना है, कस्टम नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है और दोस्तों उसके बाद यूज़ कस्टम नोटिफिकेशन को ऑन करना है। और यहाँ पर दोस्तों नोटिफिकेशन टोन आपको सेलेक्ट करना होगा, वाइब्रेट पॉपअप नोटिफिकेशन और इसके बाद use high priority notifications, call notification tone, उसके बाद वाइब्रेशन। तो ये सब आपको सेट करना होगा। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिएगा और आपका जो प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स हो जाएगा। तो ये है दोस्तों कस्टम नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम सॉल्यूशन। तो इसके बाद दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो बस आपको ये सॉल्यूशन यहाँ पर करना होगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.